प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम kaksha 10 ganit Manohar Re अध्याय 3 दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म प्रश्नावली 3 जी के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें प्रश्न संख्या 11 दिया है कि एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश से एक घटाया जाता है और एक बटा चार हो जाती है जब हर में आठ जोड़ दिया जाता है। वह भिन्न ज्ञात कीजिए। तो हम आएंगे हल। हल में हम मानेंगे कि माना भिन्न x बटे वाई है। अब प्रश्नानुसार हमें मिलेगा क्या? प्रश्नानुसार या प्रथम शर्त के अनुसार हमारा भिन्न था x बटे वाई। अब उसने कहा कि भिन्न एक बटा तीन हो जाएगा। कब हो जाएगा? जब अंश में से घटा दिया जाता है। तो अंश माने ऊपर वाला मान है, एक घटा देंगे तो भिन्न का मान कहा एक बटा तीन हो जाएगा। अब तिर्यक गुणा करेंगे तो बनेगा तीन एक्स माइनस तीन बराबर वाई, वाई का गुणा एक में, तीन का गुणा दोनों के साथ। तो तीन एक्स माइनस वाई, ये माइनस तीन है उधर चला जाएगा प्लस तीन हो जाएगा, और ये प्लस था इधर आया माइनस हो गया। अब आएंगे पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार या दूसरी शर्त के अनुसार फिर हमारा भिन्न एक्स बटे वाई है। कारण जब हर में आठ जोड़ दिया जाता है तो भिन्न एक बटा चार हो जाता है। तो हर का मतलब नीचे वाला मान कह रहा है आठ जोड़ने के लिए आठ जोड़ दीजिए, और भिन्न कहा एक बटा चार हो जाता है तो एक बटा चार लिख दीजिए। तिर्यक गुणा चार का गुणा एक्स के साथ तो हमें बन जाएगा यानी मिलेगा चार एक्स, ये बराबर होगा वाई प्लस आठ, क्योंकि वाई प्लस आठ का गुणा एक के साथ करेंगे तो वाई प्लस आठ आएगा। चार एक्स माइनस वाई बराबर आठ, समीकरण नंबर दो हो गया। समीकरण एक हमारा था यानी तीन एक्स माइनस वाई बराबर तीन। अब इन दोनों समीकरणों को हम हल करेंगे तो यदि हम जोड़ दें तो गुणा घटा दें तो एक माइनस और एक प्लस हो जाएगा, क्योंकि घटाने पर चिन्ह बदल जाएगा। अब हमारा y plus minus cut गया, चार एक्स में से तीन एक्स घटा दिए तो एक्स आया, आठ में से तीन घटा दिए तो पाँच आया। X का मान समीकरण एक में रखने पर तो समीकरण एक हमारा था, यानी तीन यक्स माइनस वाई बराबर तीन। तो तीन गुणे यक्स माने पाँच माइनस वाई बराबर तीन, ये इधर जाएगा प्लस होगा, तीन आएगा माइनस होगा, तीन पचे पंद्रह माइनस तीन, तो पंद्रह में से हमने तीन घटाया बारह मिला, तो y बराबर हमें बारह मिल गया। इसलिए जो भिन्न बना, इसलिए भिन्न भिन्न बराबर था हमारा x बटे वाई, और x का मान हमने पाया है यहाँ पर पाँच और y का मान हमने पाया है यहाँ पर बारह, तो बना पाँच बटे बारह, यही हमारा आंसर हो गया। यदि हम चेक करना चाहें तो अगर नीचे घटा देंगे, यानी अंश में घटा देंगे, तो पाँच में से घटाएंगे चार बटे बारह, चार तीन बारह, एक बटा तीन आ जाएगा। फिर अगला है कि अगर हम हर में आठ जोड़ दें तो बारह आठ बीस और पाँच चौक बीस, एक बटा चार हो जाएगा, माने ये भी सही है। अगला आएंगे प्रश्न संख्या बारह। पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात पाँच अनुपाते दो है। अब अनुपात में एक ही राशि माना जाता है, तो हल में माना पिता, तो पहला पिता है तो पाँच यक्स वर्ष और पुत्र की आयु हमें मिल जाएगी दो यक्स वर्ष है। अब आगे कह रहा है कि दस वर्ष बाद, यहाँ है वर्ष, तो कह रहा है दस वर्ष बाद, तो दस वर्ष बाद पिता जो होगा वह पाँच यक्स प्लस दस हो जाएगा और जो पुत्र होगा दस वर्ष बाद वह दो यक्स प्लस दस वर्ष हो जाएगा। अब कह रहा है उनकी आयु का अनुपात दो एक हो जाएगा, तो प्रश्नानुसार यानी अब अनुपात बना, अनुपात माने पाँच यक्स प्लस दस पिता है, दो यक्स प्लस दस पुत्र है और अनुपात दो बटे एक हो गया।
तिरिया गुणा करेंगे, एक का गुणा पाँच एक्स के साथ पाँच एक्स प्लस एक का गुणा दस के साथ दस, दो का गुणा कर देंगे दो दूनी चार एक्स और दो का गुणा दस में दस दूनी बीस। अब पाँच एक्स में से चार एक्स घटेगा और इधर जाके दस घटेगा, तो पाँच एक्स में से चार एक्स घटा देंगे, पाँच एक्स माइनस चार एक्स बराबर हो गया बीस माइनस दस, तो इधर मिला एक्स इधर मिला दस, माने हमें एक्स का मान मिल गया। पूछ रहा है दोनों की वर्तमान आयु, तो दोनों की वर्तमान आयु यही है पाँच एक्स और दो एक्स, तो बन जाएगा पिता की वर्तमान आयु बराबर हो गया पाँच एक्स, तो बराबर पाँच गुणे दस यानी पचास वर्ष। और पुत्र की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु बराबर है दो एक्स बराबर दो गुणे दस बराबर बीस वर्ष। तो ये एक आंसर मिला पुत्र की वर्तमान आयु, ये मिल गया पिता की वर्तमान आयु, यही आंसर हो गए। यानी आंसर ये पुत्र वाला और ये आंसर आपका पिता वाला। तेरह है, पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। पाँच वर्ष बाद पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी। तो कह रहा है कि उनकी वर्तमान आयु क्या है, तो हम मानेंगे कि पाँच वर्ष पहले का मान लेंगे, तो हल में मिल जाएगा कि माना पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु, कह रहा है उसके पुत्र की आयु से तून तीन गुनी है, तो हम पुत्र की आयु मानेंगे यक्स वर्ष तीन गुनी है तो तीन यक्स हो जाएगा। अब कह रहा है पाँच वर्ष ये पूर्व की आयु है, तो यदि हम वर्तमान में आएंगे तो पाँच पाँच जोड़ना पड़ेगा, यानी वर्तमान आयु क्योंकि ये पाँच साल पहले का है तो वर्तमान पाँच साल के बाद आएगा तो पाँच जोड़ देंगे। जैकब बराबर हो जाएगा तीन एक्स प्लस पाँच और पुत्र हो जाएगा एक्स प्लस पाँच। फिर कह रहा है पाँच वर्ष पूर्व, सॉरी ये पाँच वर्ष बाद था तो ये बना हमारा पाँच वर्ष पूर्व, यानी ये सब मिला। अब कह रहा है पाँच वर्ष बाद तो बन जाएगा पाँच वर्ष बाद, तो वर्तमान से पाँच वर्ष बाद जो जैकब बनेगा, सॉरी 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 यहाँ दिया है पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु अपने पुत्र की आयु की तीन गुनी हो जाएगी। तो यहाँ आएँगे तो पाँच वर्ष पूर्व हम जो जैकब की आयु लिए हैं वह पुत्र का यक्ष होगा, तो पाँच वर्ष पूर्व वाला जो दिया है सात गुनी होगा, तो ये सात यक्ष बन जाएगा। और वर्तमान में आएँगे तो पाँच वर्ष के बाद वर्तमान आएगा, तो इसलिए हम यहाँ सात यक्ष में पाँच जोड़ेंगे और अगला यक्ष में पाँच जोड़ेंगे। अब पाँच वर्ष बाद जैकब जो होगा वह आपका बन जाएगा, यानी सात यक्स प्लस पाँच और प्लस पाँच और जुड़ के, क्योंकि बाद में जोड़ेंगे तो सात यक्स प्लस दस हो गया। और पुत्र जो बनेगा वह यक्स प्लस पाँच है, पाँच और जोड़ देंगे तो यक्स प्लस दस हो जाएगा। अब आगे आएँगे, कह रहा है तीन गुनी हो जाएगा, तो प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार जो जैकब है यानी सात यक्स प्लस दस, ये पुत्र यानी यक्स प्लस दस से ये यानी जैकब तीन गुना होगा तो तीन का गुणा इसमें कर देंगे, तो ये बन जाएगा तीन यक्स प्लस दस तीन तीस, इधर मिला सात यक्स प्लस दस, तो सात एक्स में से तीन एक्स घटा दिए चार एक्स, इधर तीस में से दस घटा दिए तो बीस, एक्स बराबर चार पचे बीस। अब जो वर्तमान चाहिए तो वर्तमान हमारा एक आपका यहाँ है, एक यहाँ है, तो ये बन जाएगा सात गुणे पाँच और प्लस पाँच, सात पच्चे पैंतीस, पाँच चालीस वर्ष। एक आंसर ये बन जाएगा। दूसरा जो पुत्र है वह पाँच प्लस पाँच बराबर दस वर्ष, ये दूसरा आंसर हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर बनेगा। अब यदि हम चेक करें तो कह रहे हैं पाँच वर्ष के बाद, यानी चेक करने के लिए हम रफ करें तो पाँच वर्ष के बाद जैकब पैंतालीस साल का, ये पंद्रह साल का, और कह रहा है इसका ये तीन गुना है तो सही है। दूसरा है कि पाँच वर्ष पूर्व तो ये पैंतीस वर्ष का हो जाएगा और पुत्र पाँच वर्ष का हो जाएगा, पाँच सते पैंतीस, सात गुना है, ये भी सही है। ये हमारा रहा रफ। अगला जाएंगे चौदह नंबर, प्रश्न संख्या चौदह। तो वर्तमान से दस वर्ष पिता की आय पुत्र की आयु की चार गुनी थी, दस वर्ष पूर्व, यहाँ पूर्व हो जाएगा, तो यानी दस वर्ष पहले, अब से माने वर्तमान से दस वर्ष के बाद पिता की आय पुत्र की आयु की दुगुनी रह जाएगी। उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। पिता की आयु अस्सी वर्ष होने के समय पिता और पुत्र की आयु का अनुपात भी ज्ञात कीजिए। तो आ जाएंगे पहले हम हल में, तो चाहे तो वर्तमान मान लें कि माना पिता तथा पुत्र की वर्तमान आयु क्रमशः एक्स वर्ष तथा वाई वर्ष है। अब कह रहा है कि दस वर्ष पूर्व, तो प्रश्नानुसार दस वर्ष पूर्व जो पिता होगा तो पहले की बात कर रहा है इसलिए घट जाएगा, और पुत्र में से भी दस वर्ष घट जाएगा। पुत्र की आयु की चार गुनी थी, पिता चार गुना था, तो बराबर तब होगा जब हम पुत्र वाले में चार का गुणा कर देंगे। तो ये बन गया हमारा यक्स माइनस दस बराबर हो गया चार वाई माइनस चालीस। ला के घटाएंगे तो यक्स माइनस चार वाई बराबर यहाँ बनेगा माइनस चालीस प्लस दस, क्योंकि माइनस है इधर आएगा प्लस होगा, तो यक्स माइनस चार वाई बराबर बन गया माइनस तीस, समीकरण नंबर एक। फिर आएंगे पुनः प्रश्नानुसार। पुनः प्रश्नानुसार अब कह रहा है कि अब से दस वर्ष बाद, तो दस वर्ष बाद जो पिता होगा एक्स प्लस दस वर्ष का होगा, पुत्र भी एक्स वाई प्लस दस वर्ष का होगा। और बता रहे हैं कि दस वर्ष के बाद दुगुनी रह जाएगी, पिता दुगुना होगा तो इसका मतलब दो का गुणा इसमें कर देंगे। ये बनेगा दो वाई और प्लस दस दूनी बीस, ये बना यक्स प्लस दस, तो यक्स ये इधर आएगा माइनस बनेगा, तो यक्स माइनस दो वाई बराबर बीस में से दस घट के दस आएगा, समीकरण नंबर दो हो गया। अब समीकरण एक और दो दोनों हल करना है। तो समीकरण एक था हमारा यक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस तीस और दूसरा है यक्स माइनस दो वाई बराबर है दस, ये एक था और ये दो। अब यदि हम घटा देते हैं तो माइनस प्लस ये माइनस ये कैंसिल हो जाएगा और चार वाई में से दो वाई घट के माइनस ज़्यादा है माइनस दो वाई, इधर तीस दस चालीस माइनस चालीस माइनस माइनस कटेगा, दो से भाग देंगे तो दो दूनी चार बीस वर्ष हो गया। और जो पिता होगा अब y का मान समीकरण एक में रख देंगे, एक में रखने पर तो समीकरण एक हमारा है यक्स माइनस चार गुणे वाई माने बीस बराबर माइनस तीस, तो यक्स बराबर बीस चौक अस्सी माइनस है जाएगा प्लस हो जाएगा, तो माइनस तीस प्लस अस्सी, तो अस्सी में से तीस घटा के पचास वर्ष। तो एक आंसर ये हो गया पिता का और ये पुत्र का। इसलिए जो आंसर मिला पिता मिला हमें, यानी पिता की वर्तमान आयु बराबर पचास वर्ष और पुत्र की वर्तमान आयु बराबर यानी वाई वाई माने बीस वर्ष। यही हमारे दोनों आंसर हो गए।
अगला जाएंगे प्रश्न संख्या पंद्रह। दिया है पाँच वर्ष पूर्व नूरा की आयु सोनी की आयु की तीन गुनी थी। दस वर्ष पश्चात नूरा की आयु सोनी की आयु की का दो गुनी हो जाएगी। सोनू कह रहा है नूरी तथा सॉरी यहाँ नूरी है, नूरी तथा सोनू की आयु कितनी है। तो फिर हम आएंगे हल और इसमें मानेंगे, माना नूरी की वर्तमान वर्तमान आयु यक्स वर्ष तथा सोनी सोनू की आयु वाई वर्ष है। तो यहाँ आएंगे अब प्रश्नानुसार बात कर रहा है पाँच वर्ष पूर्व, तो पाँच वर्ष पूर्व यक्स माइनस पाँच होगा और सोनू जो होगा वह वाई माइनस पाँच होगा। अब उसने कहा कि पाँच वर्ष पूर्व नूरी, नूरी माने यक्स माइनस पाँच, सोनू की आयु की तीन गुनी थी, ये तीन गुनी थी तो बराबर तब होगा जब इसमें हम तीन का गुणा कर देंगे। तो बना यक्स माइनस पाँच बराबर तीन वाई माइनस पाँच तिहाई पंद्रह, तो ये बन गया यक्स माइनस, ये तीन वाई आएगा तो माइनस बनेगा और ये बराबर हो गया माइनस पंद्रह और माइनस पाँच था तो प्लस पाँच, तो यक्स माइनस तीन वाई बराबर हमें मिला माइनस दस, समीकरण नंबर एक। फिर आएंगे पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार अगला हमें मिल जाएगा कि दस वर्ष पश्चात, दस वर्ष पश्चात तो नूरी एक्स प्लस दस होगी और जो सोनू था ये वाई प्लस दस वर्ष हो जाएगा। और फिर कह रहा है आगे दो गुनी, तो ये दो गुनी होगा तो दो का गुणा इसमें कर देंगे तो बराबर हो जाएगा यक्स प्लस, हमेशा पहला वाला कहेगा दो गुनी तो दूसरे में गुणा करना होगा, दो वाई दो दहा में बीस, तो ये बना यक्स माइनस दो वाई बराबर बीस में से दस घटेगा तो दस आएगा।
अब हमें समीकरण एक और दो दोनों हल करना है। तो समीकरण एक है हमारा यक्स माइनस तीन वाई बराबर है माइनस दस, दूसरा है यक्स माइनस दो वाई और ये बराबर है दस। अब हल करने के लिए हम चिन्ह बदलेंगे यानी घटाएंगे, तो ये कैंसिल हो गया, ये माइनस ये प्लस ज़्यादा माइनस है, तीन वाई में से दो वाई घट के एक वाई मिला और इधर दोनों माइनस है जुड़ गए तो बीस माइनस माइनस कट के वाई बराबर बीस वर्ष हो गया। अब वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक हमारा है यहाँ, यानी यक्स माइनस तीन वाई माने बीस वर्ष बराबर था माइनस दस, तो यक्स बराबर बीस तिहाई साठ राइट में जाएगा प्लस होगा सॉरी, और माइनस दस पहले से है तो घटा देंगे, यक्स बराबर आ गया पचास वर्ष। तो आंसर क्या मिला हमें, आंसर में नूरी की वर्तमान आयु पचास वर्ष, तो बन जाएगा यहाँ नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु ये बराबर हो गया पचास वर्ष। और अगला है सोनू की वर्तमान आयु, तो सोनू हमारा था यहाँ बीस वर्ष, ये हमारे आंसर हो जाएंगे। अगला है प्रश्न संख्या सोलह। तो दिया है पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु का चार गुनी थी और पंद्रह वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु की दुगुनी हो जाएगी। पिता और पुत्र की वर्तमान आयु, तो सोलह में हम आएंगे हल, तो मानेंगे कि माना पिता तथा पुत्र की वर्तमान आयु क्रमशः एक्स वर्ष तथा वाई वर्ष है। अब कह रहा है पाँच वर्ष पूर्व, यानी प्रश्नानुसार तो पूर्व कहा इसलिए हम घटा देंगे। तो पिता x minus पाँच बनेगा, पुत्र y minus पाँच बनेगा। अब ये कह रहा है चार गुनी थी तो पहला हमेशा चार गुना होगा, पिता चार गुना है तो इसमें चार का गुणा कर देंगे। तो बन क्या गया x minus पाँच बराबर हो गया चार वाई और माइनस चार पच्चे बीस। तो ये बना x minus इधर से आएगा तो चार वाई और माइनस बीस और प्लस पाँच, अर्थात x minus चार वाई और ये बराबर हो गया माइनस पंद्रह। समीकरण नंबर एक बना। फिर आएंगे पुनः प्रश्नानुसार। अब फिर वही प्रक्रिया बनेगी कि कह रहा है पंद्रह वर्ष बाद, तो जो पिता होगा x plus पंद्रह हो जाएगा और जो पुत्र होगा वह y plus पंद्रह हो जाएगा। अब बता रहा है कि दुगुनी हो जाएगी तो पिता दुगुना होगा तो दो का गुणा पुत्र में करेंगे। फिर x plus पंद्रह बराबर दो वाई और प्लस पंद्रह पंद्रह तीस हो गया, तो बना x minus दो वाई बराबर तीस में से पंद्रह घट के पंद्रह, समीकरण नंबर दो हो गया। अब दोनों समीकरण हम हल करेंगे तो पहला समीकरण हमें मिला यक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस पंद्रह, दूसरा मिला हमें यक्स माइनस दो वाई बराबर प्लस पंद्रह। अब दोनों हल करने के लिए हम घटा देंगे क्योंकि जिसका गुणांक बराबर है चिन्ह समान है। अब माइनस ज़्यादा है तो माइनस चार वाई में से दो वाई घटेगा तो दो वाई, दोनों माइनस से जुड़ जाएंगे तीस आ गया, पंद्रह पंद्रह तीस, माइनस माइनस से कटा, वाई बराबर दो का भाग दे दिए पंद्रह वर्ष। अब आएंगे समीकरण एक से, अर्थात समीकरण एक में मान रखेंगे y का और दिया है x minus चार गुणे वाई, वाई माने पंद्रह बराबर माइनस पंद्रह, तो x बराबर पंद्रह चौका साठ, माइनस था प्लस हो गया, माइनस पंद्रह उधर है तो साठ में से पंद्रह घटा देंगे पैंतालीस वर्ष। इसलिए बना यानी उत्तर में कि पिता की वर्तमान आयु ये बराबर हो गया पैंतालीस वर्ष और पुत्र की वर्तमान आयु बराबर हो गया पंद्रह वर्ष। यही दोनों हमारे आंसर हो जाएंगे।
अगला है सत्रह। तो दो संपूरक कोणों का में बड़ा कोण छोटे कोण से अट्ठारह डिग्री अधिक है, उन्हें ज्ञात कीजिए। तो आएँगे हल। तो हमारा मिल जाएगा कि मानेंगे कि माना दो संपूरक कोण x तथा y हैं। अब माना जाएगा एक बड़ा है, जहाँ x बड़ा है y से। तो संपूरक है, इसका मतलब अगर हम दोनों को जोड़ देंगे तो 180 आएगा, क्योंकि दो संपूरक कोणों का योग 180 होता है। अगला है जो बड़ा वाला है, ये छोटे वाले से अट्ठारह ज़्यादा है तो बड़े वाले से छोटे वाले को घटा देंगे तो अट्ठारह आ जाएगा। ये दो हो गया। अगर हम जोड़ देते हैं तो कैंसिल, और दो यक्स बराबर आठ आठ एक नौ और एक, ये आठ में ज़ीरो जोड़ दिए आठ आठ एक नौ हो गया, एक आ गया। अब दो का भाग दे देंगे, दो नौ अठारह, दो नौ अठारह, एक आंसर ये बना। अब यक्स का मान समीकरण एक में रखने पर तो हमारा यक्स प्लस वाई बराबर एक सौ अस्सी समीकरण एक है। तो यदि y बराबर निकालेंगे तो एक सौ अस्सी माइनस यक्स, तो एक सौ अस्सी माइनस निन्यानवे, तो दस में से नौ घटाएंगे एक आएगा। यहाँ मिला सात, तो नौ आठ सत्रह इक्यासी अंश आ गया। तो हमारा दस में से नौ घटा दिए तो एक आया, सात सत्रह में से नौ घटाए तो नौ आठ सत्रह ये बन गया। तो हमारा आंसर क्या मिला, बड़ा कोण जो है वो निन्यानवे है और छोटा वाला कोण जो है वह इक्यासी डिग्री है। यही हमारा आंसर हो जाएगा। Thanks for watching.